Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar. Guys इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Breadcrumbs. गाइस हम लोग देख रहे हैं कि किस तरीके से हम लोग जो हमारी Ecommerce की वेबसाइट है या हमारी जो ऑनलाइन शॉप है उसका किस टाइप से हम सर्च इंजन Optimization कर सकते हैं और कुछ बेसिक्स हम लोगों ने कवर किए। यहाँ पर हम लोग Breadcrumbs के बारे में समझने वाले हैं कि Breadcrumbs का क्या रोल है Ecommerce website में, हमारी ऑनलाइन शॉप में, और किस टाइप से ये हमारे जो SEO के एफर्ट्स होते हैं उनको और इंप्रूव कर सकता है और हमारी रैंकिंग में भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। गाइज यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको ये नहीं पता है कि Breadcrumbs एक्चुअली दिखते किस तरीके से हैं तो मैं वो बता देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे बिगनर्स हो सकते हैं यहाँ पर जिनको ये नहीं पता है कि Breadcrumbs दिखते किस तरीके के हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, जब मैं प्रोडक्ट वाले पेज के ऊपर हूँ या आप जो आपकी Ecommerce website होगी किसी भी स्पेसिफिक पेज के ऊपर आप जाएंगे तो आप देखते हैं यहाँ पर टॉप में आपको एक नेविगेशन टाइप का दिखता है। जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, ये देखो आप बक्तेश फैशन, फिर वुमेन, फिर लहंगा चोली, फिर डिजाइनर लहंगा चोली और उसके बाद यहाँ पर एग्जैक्ट प्रोडक्ट जिस पेज के ऊपर मैं हूँ उसका नाम लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो नेविगेशन है इसको हम लोग breadcrumb navigation बेसिकली बोलते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपनी वेबसाइट का सर्च इंजन Optimization कर रहे हैं तो गूगल भी इसको यूज करता है, गूगल भी जो आपकी वेबसाइट के ऊपर ब्रेड क्रम्ब के स्ट्रक्चर होते हैं उसको समझता है और उसके बेसिस पे आपकी वेबसाइट को क्रॉल करता है। और हम इसको इस टाइप से भी समझ सकते हैं कि हमारी वेबसाइट की जो एक्सेसिबिलिटी है, यानी हमारी वेबसाइट को किस टाइप से गूगल का क्रॉलर क्रॉल करेगा, उसमें ब्रेड क्रम्ब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो गाइज ये तो एक कस्टम मेड वेबसाइट है, इसलिए यहाँ पर आपको इस टाइप से जो है ब्रेड क्रम्ब दिख रहा है। यानी कि चाहे वो वर्डप्रेस की वेबसाइट हो या वो कस्टम कोडेड वेबसाइट हो, दोनों ही वेबसाइट अगर वो Ecommerce website है तो आपको Breadcrumbs को यूज करना है। जो आपकी कस्टम कोडेड वेबसाइट होती है वहां पर आप डेवलपर से जो है कंसल्ट कर सकते हैं, डेवलपर को बोल सकते हैं कि आपको यहाँ पर ब्रेड क्रम्ब चाहिए और ब्रेड क्रम्ब में एक्चुअली आप क्या ऑर्डर शो करना चाहते हैं ये भी आपको दिखाना पड़ेगा, राइट। तो क्योंकि उन्हें पता है, जो डेवलपर्स होते हैं उन्हें पता होता है कि भाई ये एक मेन कैटेगरी है, उसके बाद सब कैटेगरी है, उसके बाद अगर कोई और कैटेगरी तो वो है, फिर प्रोडक्ट है। तो आपको एक बार बस डेवलपर को ये बताना होगा कि आप किस सीक्वेंस में इसको चाहते हैं और उसके बाद आप इस टाइप से Breadcrumbs को यहाँ पर जो है शो करा सकते हैं। जब कभी भी ब्रेड क्रम्ब आपकी वेबसाइट के ऊपर होंगे तो जब कभी गूगल का क्रॉलर आता है तो वो इनको भी देखता है। देखो ये है क्या एक्चुअली, बहुत ध्यान समझने की कोशिश करो, ये है क्या बेसिकली। ये केवल नॉर्मल टेक्स्ट नहीं, अगर आपको लग रहा है यहाँ पर केवल डिजाइनर टेक्स्ट टाइप का लिखा हुआ है एरो एरो करके, तो ऐसा नहीं, ये बेसिकली एक टाइप के लिंक्स हैं और आपको पता है कि क्रॉलर जो है वो लिंक को रीड करते हैं और उसकी इंफॉर्मेशन को कैप्चर करते हैं। तो इसी टाइप से जब क्रॉलर इन लिंक्स को रीड करते हैं तो उन्हें एक्चुअली समझ में आता है कि आपकी वेबसाइट का जो नेविगेशन है वो किस टाइप का है। और किसी भी टाइप की वेबसाइट हो, चाहे वो Ecommerce website हो, चाहे वो ब्लॉग वेबसाइट हो, चाहे वो नॉर्मल वेबसाइट हो, सर्च इंजन Optimization में टेक्निकल SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि आपकी वेबसाइट के बारे में गूगल कितनी अच्छी तरीके से जानता है।
गूगल आपकी वेबसाइट के पेजेस को कितने अच्छे तरीके से समझता है और वो सारी चीजें कैसे इंप्रूव होंगी, जैसे जैसे आप अपना टेक्निकल SEO इंप्रूव करेंगे। जितने अच्छे आपकी वेबसाइट की क्रॉलिंग होगी, जितनी अच्छी आपकी वेबसाइट की इंडेक्सिंग होगी, उतने अच्छे चांसेस हैं कि आपकी वेबसाइट का जो टेक्निकल SEO है वो अच्छा होगा या बेहतर होगा। और जितना बेहतर आपका टेक्निकल SEO होगा, चांसेस उतने अच्छे हैं कि आपकी जो वेबसाइट है वो रैंक करेगी, राइट, क्योंकि वो तो SEO का ही पार्ट है। यहाँ पर हमें ये समझ में आ गया कि ब्रेड क्रम्ब क्या होता है। तो ये तो मैंने आपको एक कस्टम कोडेड वेबसाइट पे दिखाया। यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं, एक डमी वेबसाइट है ये वर्डप्रेस की। तो यहाँ पर आप देख रहे हो होम, हुडीज, और उसके बाद अगर आप किसी एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट के ऊपर जाएंगे तभी आप यहाँ पर देखेंगे जो आपका ये, अ, मेन्यू है उसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको Breadcrumbs दिख रहे हैं, ठीक है, ये देख सकते हो आप, यहाँ पर आपको Breadcrumbs दिख रहे हैं। तो गाइस ये इंपॉर्टेंट है कि हम Breadcrumbs को यहाँ पर शो कराएं। अगर हमारी कोई Ecommerce website है तो Breadcrumbs होना जरूरी है। और कुछ हम लोग बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं यहाँ पर, और उसके बाद बात करेंगे इंप्लीमेंटेशन की। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो e commerce stores with large number of categories can simply, uh, simplify the user experience by displaying breadcrumbs. जहाँ पर बहुत ज़्यादा कैटेगरीज होती हैं वहाँ पर Breadcrumbs अगर आप यूज़ करते हैं तो यूज़र के जो एक्सपीरियंस है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, और क्रॉलर तो इनको रीड करते ही क्योंकि ये बेसिकली लिंक्स होते हैं। टाइप्स ऑफ Breadcrumbs बेसिकली दो मेजर कैटेगरीज में है। फर्दर हम और कैटेगरीज क्रिएट करना चाहे तो हम कर सकते हैं, बट अगर मेजरली बात करें तो मेजरली दो ही कैटेगरीज होती है। हायरार्की बेस्ड ब्रेड क्रम्ब मतलब आपकी वेबसाइट का स्ट्रक्चर किस टाइप का है उसकी तरीके से, जैसे अभी हम लोगों ने बात करी सबसे पहले वेबसाइट पे क्या आता है, होम पेज, उसके बाद हमारे कैटेगरी पेज, उसके बाद sub category pages, then products, right. तो this is basically hierarchy based breadcrumb navigation, या जो हमारी वेबसाइट का स्ट्रक्चर है हायरार्की बेस्ड, अगर हम उसको कन्वर्ट करना चाहें Breadcrumbs में तो किस टाइप से कर सकते हैं। उसके बाद हिस्ट्री बेस्ड जो Breadcrumbs है उसमें बेसिकली आपका previous step, right, go to previous step, जैसे जहां पर आप देखते हो, अगर हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करें तो यहाँ पर जैसे हुडी है, उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है गो टू प्रीवियस स्टेप, तो वो प्रीवियस स्टेप पे आपको लेकर जाएगा। तो यहाँ पर जो है हायरार्की बेस्ड नहीं हुआ, यहाँ पर क्या हुआ, जो हम लोगों ने अभी सेकंड वाला प्रीवियस स्टेप वाला एग्जाम्पल लिया, हिस्ट्री बेस्ड Breadcrumbs हम लोग इसको बोलेंगे। बेनिफिट्स की बात करते हैं, यूजर का एक्सपीरियंस इन्हांस करता है, बाउंस रेट कम करता है। बाउंस रेट क्यों कम करता है मैं इसको समझाने की कोशिश करता हूँ आपको। मैं वापस आ जाता हूँ होम पेज के ऊपर, और यहाँ पर अगर हम कोई भी एक स्पेसिफिक कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं, जैसे वेडिंग, अ, शेरवानी है, और कोई जो यूज़र है वो इस, अ, स्पेसिफिक कैटेगरी के ऊपर लैंड करता है, तो यहाँ पास उसके पास ऑप्शन होता है, मतलब ये यहाँ से फिर नेविगेट कर सकता है। जब कभी यूजर इस पेज के ऊपर लैंड करेगा, इस पेज के ऊपर आएगा और यहीं से वो बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, इस वेबसाइट को एग्जिट इसी पेज से नहीं कर रहा है, तो बाउंस का काउंट होगा नहीं, और अगर वो बाउंस नहीं काउंट होगा तो बेसिकली बाउंस रेट जो हमारा रिड्यूस होगा। तो ये जो एलिमेंट्स है, जैसे यहाँ पर हमने यूजर को अपॉर्चुनिटी दे दी, ऑप्शन दे दी कि वो वापस किसी ना किसी पेज के ऊपर जा सकता है, हमारी वेबसाइट के दूसरे पेजेस के ऊपर जा सकता है, तो होगा क्या, एक्चुअली जो बाउंस रेट है वो रिड्यूस होगा। तो देखने में तो बड़ा ही छोटा फीचर लगता है, बट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट अगर फैक्टर्स देखे जाए तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो किसी ना किसी तरीके से सर्च इंजन Optimization को अफेक्ट कर सकते हैं। फाइन।
यहाँ पर हम लोग वापस आ जाते हैं। Benefits, it can reduce bounce rate, जैसे मैंने अभी बताया। Google likes structure and hierarchy explanation, जितने अच्छे तरीके से आप गूगल को अपनी वेबसाइट के बारे में बताओगे उतने अच्छे तरीके से जो गूगल है वो आपकी वेबसाइट को रैंक कर पाएगा। जब आपकी वेबसाइट को जितना अच्छे से गूगल इंडेक्स कर पाता है, चांसेस होते हैं कि उतने ही अच्छे तरीके से वो सामने यूजर्स को दिखा, दिखा सके या उतने अच्छे तरीके से कीवर्ड्स के ऊपर आपका जो पेज है, वेब पेज है या वेबसाइट की हम बात करें, वो ऑप्टिमाइज हो सके। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, जब हम Breadcrumbs क्रिएट कर रहे हैं तो बेसिकली हम उसी नेविगेशन के बारे में गूगल के क्रॉलर को बता रहे हैं। Fine, if your website is not complicated और it has minimum category you can ignore breadcrumbs. Recommended तो नहीं है कि आप इग्नोर करें, बट अगर हाँ बहुत ही कम प्रोडक्ट्स हैं, दो चार पाँच दस प्रोडक्ट्स हैं इन दैट केस, या एक कैटेगरी ही है, तब आप जो है Breadcrumbs को एक बार के लिए आप चाहें तो रिमूव भी कर सकते हैं या इग्नोर भी कर सकते हैं। ये हमारे इंटरनल लिंक स्ट्रैटेजी को भी अफेक्ट करती है, क्योंकि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि Breadcrumbs एक्चुअली हैं क्या, Breadcrumbs हैं तो इंटरनल लिंक्स ही, और अगर ये इंटरनल लिंक्स है तो आपकी जो इंटरनल लिंक की स्ट्रैटेजी है उसको भी ये अफेक्ट करते हैं। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी इंप्लीमेंटेशन की। तो जब हम इंप्लीमेंटेशन की बात करेंगे तो यहाँ पर जो क्राइटेरिया होगा वो वही होगा हमारे पास कि हमारे पास जो वेबसाइट की टेक्नोलॉजी है वो क्या है। तो ज़्यादातर केसेस क्या बनेंगे, या तो हमारे पास कस्टम मेड वेबसाइट होगी, ठीक है, कस्टम कोड करके होगी, यानी कोई वर्डप्रेस जैसे सीएमएस के ऊपर नहीं होगी, और दूसरा जो हमारे पास ऑप्शन है वो वर्डप्रेस है। तो गाइस अगर हमारे पास कस्टम कोडेड वेबसाइट है तो भी आपको डेवलपर की हेल्प लेनी पड़ेगी। You have to use your developer, right, you have to take help from your developer, और यहाँ पर डेवलपर इन्वॉल्व होगा और वो जो है आपके लिए Breadcrumbs का स्ट्रक्चर जो है यहाँ पर क्रिएट कर देगा। और top of the page left में ही होने चाहिए। बड़े सारे लोग बोलते हैं राइट में कर दो, नहीं राइट में नहीं रखना है आपको, टॉप ऑफ द पेज में रखना है आपको, लेफ्ट में रखना है। वर्डप्रेस में यू गॉट प्लगइन एक बहुत ही, क्योंकि वर्डप्रेस के ऊपर अगर आप ई कॉमर्स कर रहे होंगे तो ज़्यादा चांसेस है कि आप वू कॉमर्स के ऊपर कर रहे होंगे। तो अगर आप वू कॉमर्स के ऊपर कर रहे होंगे तो वू कॉमर्स से रिलेटेड एक प्लगइन है, मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर एक प्लगइन है। अदरवाइज अगर आप योस्ट के ऊपर काम कर रहे हैं तो योस्ट में भी हमारे सामने ऑप्शन होता है जहां पर आप Breadcrumbs को एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है, Breadcrumbs को एक्टिवेट कर सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ अगर आप योस्ट यूज कर रहे हैं तो। अदरवाइज जो प्लगइन की मैं नाम बता रहा हूँ वो ये देख सकते हो आप, यहाँ पर ये प्लगइन है वू कॉमर्स Breadcrumbs, और इस प्लगइन को यूज करके जो है आप Breadcrumbs को एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो जब आप इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लोगे तो ये सेटिंग्स में हमें यहाँ डब्ल्यू सी Breadcrumbs नाम से दिखाई देगी, और यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, इनेबल Breadcrumbs, इनेबल कर देना है Breadcrumbs को। सेपरेट कैसे होगा, जैसे ये सेपरेशन कैसा है, यहाँ स्लैश आपको करना है या एरो इस टाइप से आपको दिखाना है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, let me come back over है, तो यहाँ पर जो सेपरेटर है बेसिकली वो हमारा एक स्लैश है, और सिंपली बाकी जो चीज़ें वो इसी टाइप से रहेंगे, और उसके बाद आपको सेव चेंजेस कर देने हैं। यहाँ पर ये आपके पास ऑप्शन है। दूसरा, जैसे मैंने आपको बताया कि आपके पास ये भी ऑप्शन है कि योस्ट के थ्रू आप कर सकते हैं, अगर योस्ट के थ्रू आप Breadcrumbs को एक्टिवेट करना चाहें तो उसका भी आपके पास ऑप्शन है।
फाइन। और कस्टम वेबसाइट में आपको डेवलपर की हेल्प लेनी होगी, वो आपके लिए कस्टमाइज करके दे देगा। तो Breadcrumbs इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगर हमारी कोई Ecommerce website है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनको हम किसी भी तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.